चीन हमारा पडोसी नहीं था 47 तिब्बत हमारा पडोसी था तिब्बत चीन का है कोई मानने को तयार नहीं था मगर बनडुं कॉन्फरेंस में जाके आपने मनवा दिया और उसके बाद तिब्बत के नहीं वो तो एक्साइची जिन तक आ गया तो जो गलती है वह भी मानना प्राविंस जो आज कल खैबर पक्तुनवा है फाटा का इलाका महां मुस्लिम लीग नहीं जीती थी वहां कॉंग्रेस जीती थी खान अब्दुल गफार खान मिलना ही नहीं चाहते थे पाकिस्तान से और उस समय ये स्टेंड लिया गया कि कोई लैंड रूट नहीं तो हम कैसे जुड़ता है इस्ट वेस्ट पाकिस्तान दो हजार किलो मिटर दूर होके एक देश हो सकते थे हम वो नॉर्ट फेस्ट प्रेंटियर प्रॉविंस हमारा हिस्सा नहीं हो सकता था और जह हमने मना कर दिया तो खान अब्दुल गफार खां का ये स्टेट्मेंट है कि आपने ह 47 में बॉंबे प्रसिदेंसी से कंट्रोल होता था ओमान हमने कितना छोड़ा है कितना गवाया है सब कुछ गवाते चले गए एक बात विचार करिए हम 2022 में बैठे है उन्निस सो अठारा या उन्निस का 105 साल पहले का भारत सूड देखिए सिर्फ पाकिस्तान मंगला देशी इस निए अफगानिस्तान बर्मा भी हमारे हिसा था हमने बताए ना ओमान तक उससे कंट्रोल होता था तब तक न तिब्बत चीन का हिस्सा था ना शेंगन चीन का हिस्सा था सोविस्ट संग का गठन नहीं हुआ था तो हम सबसे बड़े देश थे and entire China was Buddhist considering Hindu and Buddhism as a one family religion we were the biggest religion on earth and we were the biggest country on earth और आज जो हालात हुए अगर मजबूस सरकार नहीं रही तो 2047 तक जो हालात हैं कश्मीर बैली में क्या होगा? question mark North East में क्या होगा? question mark केरल और पश्मी उत्रप्रदेश के कुछ इलाके और बंगाल के बंगलादेश से जुड़े इलाकों में क्या होगा? question mark नकसल प्रभावी इलाकों में, 36 गड़ में, जहार खंड में उडिसा के इंटिरे इलाकों में क्या होगा? question mark यानि खत्रा ये है कि मदबूस सरकार ना हो तो आजादी के सौ साल बाद हो सकता हम अपने उस ओरिजिनल इलाके के आधे रह जाएं इन सब चुनोतियों को समझना है और उसकी अनुसार हमें यह संगर्ष करना है कि स्वतंत्रता को हमें सार्थक करना है उसके लिए हमें इन सारे जितने भी प्रकार की चीजे हैं उससे चौकनना रहना है और जो मैकाले का माइंसेट उननीस्वी सदी का और माक्सवाद का माइंसेट बीस्वी सदी का दोनों से अपने मन में जित्ते विश हैं उस मनो रोक से मुक्तिपानी है और जो अभी कहा गया था कि किस्वी सदी हमारी होगी तो मैं बताना चाहता हूँ कि एक जनवरी उननीस सो एक को जब इस देश में सूरज उगा तो पूरे देश में किसकी सरकार थी अंग्रेस की एक जनवरी 1951 को पूरे देश में किसकी सरकार थी कॉंग्रेस की और एक जनवरी सन 2001 को जब 20 सदी के सूरच की पहली किरण इस देश की धर्टी पर गरी तो इस देश में किसकी सरकार थी अटेल जी के नित्वर्ट में भाजपा की अगले दशक में मोदी जी के नित्वर्ट में इस पश्ट बहुमत की मतलब बहुत साफ है नियतिका संकेद कि 19 सदी अंग्रेस की थी 20 सदी कांग्रेस की थी 20 सदी भारती जनता पार्टी की तो 21 सदी हमारी है हमारी उस विचार